सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। एसएससी जीडी वाली भर्ती का फिजिकल मेडिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का दोस्तों सत्रहवां दिन कंप्लीट होते हुए और फाइनली दोस्तों अपडेट क्या निकल के सामने आ रहा है, फिजिकल आपका कब तक चलेगा, ज्वाइनिंग आपका कब तक होगा, फाइनल रिजल्ट कब तक आएगा, सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। इसी के साथ जितने भी आपको फिजिकल मेडिकल चला है अभी तक, इसका दोस्तों कौन कौन से डॉक्यूमेंट बच्चों को फेल किया गया है और आपके मेडिकल कौन से पॉइंट में ज्यादा मिल रहा है, पासिंग परसेंटेज क्या है, रीमेडिकल में कितने बच्चों को फिट किया जा रहा है, कितने बच्चों को अनफिट किया जा रहा है, सारी जानकारी मैं आपको दूंगा इस वीडियो में। वीडियो शुरू से अंत तक जरूर देखना, वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है। सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करते हैं आपका फिजिकल कब तक चलेगा और फाइनल ज्वाइनिंग आप सभी को कब तक मिलने वाला है। ठीक है, तो मैं बता दूं फिजिकल के लिए ऑलमोस्ट एक ऑफिशियल नोटिस जारी हुआ था इसी की तरफ से, आप सभी को पता है, ये आप नोटिस देख सकते हो जो कि डिपार्टमेंटल नोटिस है। इसमें यह बताया गया था कि जो आपका फिजिकल होगा ऑलमोस्ट चलने वाला है, वो कब तक चलेगा सबसे पहले उसको देख लेते हैं। देखिए फिजिकल 39 डेज तक चलने वाला है। 23 सितंबर से फिजिकल आपका स्टार्ट हो गया था जो कि 8 नवंबर तक चलेगा। लेकिन मैं आपके सभी की इन्फॉर्मेशन बता दूं, ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे स्टेट्स हैं जहां का मेल कैंडिडेट्स का फिजिकल आज खत्म हो चुका है। और दोस्तों मैं बता दूं आपके सोमवार से फीमेल कैंडिडेट्स का आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा और 25 अक्टूबर तक भैया ऑलमोस्ट जितने भी हमारे छोटे छोटे स्टेट हैं, सारे स्टेट का मेल फीमेल का ऑलमोस्ट फिजिकल खत्म हो जाएगा। कुछ बड़े स्टेट हैं खाली उन्हीं का दोस्तों कि ज्यादा कैंडिडेट्स वहां पे हैं तो इसी का फिजिकल चलने वाला है। बाद बाकी छोटे छोटे जितने भी स्टेट है ऑलमोस्ट उनका 25 अक्टूबर तक फिजिकल समाप्त हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो टाइम दिया गया है कि 8 नवंबर तक आपका दोस्तों सब कुछ खत्म होगा, तो ये टाइम इसलिए दिया गया है कि आप देख ही रहे हो कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि फिजिकल पास कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में उनको टाइम दिया जा रहा है कि 7 दिन के अंदर आप डॉक्यूमेंट बना के लेके आइए। फिर कुछ ऐसे ही बच्चे हैं जिनको भैया री मेडिकल पॉइंट मिल रहा है, री मेडिकल पॉइंट के लिए वो अलग सेंटर में जा रहे हैं तो उसमें भी टाइम लग रहा है। इसी के चलते यहाँ पे इतना टाइम बताया गया थर्टी नाइन डेज लग जाएगा। नहीं तो भैया मैं बता दूं ऑलमोस्ट मेरे को लग रहा है अक्टूबर, अक्टूबर आपका 25 या 27 तारीख के भीतर तो मैक्सिमम स्टेट का खत्म हो जाएगा, कुछ ही स्टेट ऐसे बचेंगे। लेकिन री मेडिकल वगैरह ये सब में टाइम लग रहा है, इसी के चलते आपका जो है 8 नवंबर तक ही दोस्तों ये सब कुछ फाइनलाइज होगा। फिर इसके बाद ऐसे ने एक और नोटिस यहाँ पे जारी किया था, इसमें यह बताया था कि 10 दिन के भीतर आपके जितने भी बंदों का दोस्तों री मेडिकल वगैरह सब कुछ होगा, ये सारा कुछ कंप्लीट करके लिस्ट जारी कर दें कितने बच्चे मेडिकल पास हुए, कितने बच्चे फेल हुए। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये दोस्तों कितना 9 नवंबर से लेकर 21 नवंबर के बीच में सब कुछ जारी कर दिया जाएगा। इस तरह अगर हम फाइनल रिजल्ट की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके 22 नवंबर से लेकर 7 दिसंबर के बीच में फाइनल रिजल्ट आपके जारी हो जाएंगे। अगर हम लोग ज्वाइनिंग की बात करें तो आप सभी का जो ज्वाइनिंग है वो जनवरी महीना में होना है। जो मुझे खबर निकल के सामने आ रही है कि मैं बता दूं जनवरी तक आप सभी का ज्वाइनिंग हो जाएगा। अब आप सोचोगे कि ज्वाइनिंग तक कैसे हो सकता है, तो बता दूं आपका 7 दिसंबर तक फाइनल रिजल्ट निकालेंगे। इसके बाद रोजगार मेला या कोई भी ऐसा इवेंट रखा जाएगा जहां पे आपको बुलाया जाएगा और आपको हाथ में ज्वाइन लेटर दिया जाएगा और उसके बाद आपको 10 से 12 दिन का टाइम मिलेगा, उतने दिन के अंदर सारा फॉर्म फिलअप करके आपको ज्वाइन करना है। तो जनवरी लास्ट में आप सभी का ज्वाइनिंग होने वाला है 100%। हाँ, अब बहुत सारे लोग बोले कि दिसंबर में ही ज्वाइनिंग हो जाएगा। जी नहीं, दिसंबर में ज्वाइनिंग नहीं होने वाला है, क्योंकि मुझे जो खबर मिलती है भैया वो खबर मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ। मुझे खबर मिल रही है कि आप का जो ज्वाइनिंग होगा वो जनवरी के एंड तक आप सभी का होने वाला है। जनवरी एंड तक मैक्सिमम कुछ ऐसे फोर्सेज जिनका ज्वाइनिंग स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि सीआईएसएफ हो गए, बीएसएफ हो गया, सीआरपीएफ हो गए, ये सारे जो फोर्सेस हैं इनका ऑलमोस्ट ज्वाइनिंग स्टार्ट हो जाएगा। बाद में कि असम राइफल, एसएसबी, इनका थोड़ा टाइम लग सकता है ज्वाइनिंग में, लेकिन और जितने फोर्सेस है उनका सब स्टार्ट होने वाला है। तो जनवरी तक आप सभी का ज्वाइनिंग हो जाएगा। तो ऑलमोस्ट बहुत ही स्पीड सारा प्रोसेस चल रहा है, तो परेशान नहीं होना है। जिन बच्चों को भी फाइनल रिजल्ट का इंतजार था तो फाइनल रिजल्ट आते आते आपका आप देख लो 22 से लेके, ठीक है, 7 दिसंबर के बीच में कभी भी आपके रिजल्ट आ सकते हैं। मतलब आप पकड़ लो भैया दिसंबर में ही रिजल्ट आएगा, तो 5-6 तक मेरे ख्याल से रिजल्ट आ जाएगा आपका, ठीक है। 7 यहाँ पे डेट दिया है कि 5-6 तक आ जाएगा, तो उसके लिए परेशान नहीं होना है। अगर हम पासिंग परसेंटेज की बात करें तो मैं बता दूं, पहले स्टार्टिंग में जो पहले से लेके 7 दिन तक फिजिकल चला, उसमें बहुत कम बच्चे भैया फिजिकल में प्रेजेंट हो रहे थे और बहुत कम बच्चे फिजिकल में पास कर रहे थे। उस टाइम पासिंग एवरेज 35% से लेके भैया आपके 36% था, ठीक है। लेकिन अभी जो आपके सातवें दिन के बाद से जो आपके फिजिकल चल रहा है, ठीक है, इसमें भैया मैक्सिमम कैंडिडेट्स पास हो रहे हैं और अभी जो पासिंग एवरेज है वो 40% से लेके 45% के एवरेज में है, मतलब 10% का बढ़ोतरी हुआ है। लेकिन मैक्सिमम बच्चे पास कर रहे हैं अभी के डेट में और बहुत सारे बच्चों को री मेडिकल पॉइंट वगैरह भी मिल रहा है। लेकिन थ्री लैक्स फोर्टी एट थाउजेंड जो कैंडिडेट्स को बुलाया गया था उसमें से लगभग मेरे ख्याल से जो मेडिकल पास होंगे वो 90,000 अप्रोक्सी पास होने वाला है, उससे ज्यादा कैंडिडेट्स पास नहीं होंगे क्योंकि बहुत सारे बच्चों को री मेडिकल पॉइंट मिल रहा है। देखिए अभी जब तक ये सब कुछ खत्म नहीं होगा तो पूरा एक्चुअली डेटा हमारे पास नहीं आएगा, बट मेरे अकॉर्डिंग बहुत सारे, क्योंकि अभी देखिए छोटे मोटे स्टेट का तो ऑलमोस्ट आपका 25 अक्टूबर के बीच में ही भैया लोग सल्टा देंगे, 25 अक्टूबर के बीच में ही फिजिकल सबका खत्म हो जाएगा। छोटे मोटे स्टेट, बड़ा स्टेट कुछ बचा हुआ है तो उनका सारा डेटा वगैरह मिलाते मिलाते मेरे ख्याल से नब्बे हजार से लेके आपके 1 लाख आप पकड़ लो, इतने ही कुछ आपके बच्चे मेडिकल वगैरह पास होकर फाइनल मेरिट तक जाएंगे और उनमें से ही सारे बच्चों का मेरिट बनने वाला है। तो ये सिचुएशन है। और जितने बंदों को यहाँ पे री मेडिकल दिया जा रहा है उन सारे बच्चों को ज्यादातर री मेडिकल पॉइंट ये सारे दोस्तों टॉपिक में, मतलब यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे जितने भी मेडिकल पॉइंट है ना, इसी सारे पॉइंट में ज्यादातर दोस्तों बच्चों को मिल रहा है, ठीक है। अभी भी मैक्सिमम 100% भैया सबसे ज्यादा री मेडिकल पॉइंट यही सारे चीज में दिया जा रहा है। आई टेस्ट आप देख लेना, जब जिनको भी री मेडिकल में आई मिला होगा आप देख लेना विजन में सबसे ज्यादा कैंडिडेट से ऑलमोस्ट 90% कैंडिडेट्स जो भरे पड़े हैं, बहुत ज्यादा भीड़ हो रहा है, वो भैया आपके आई टेस्ट में डिस्टेंस विजन वाले में हो रहा है। बहुत सारा बच्चों को री मेडिकल पॉइंट मिला है, ठीक है। इसके बाद वेरिकोज वैन में भी बहुत सारे बच्चों को री मेडिकल पॉइंट दिया जा रहा है और टैटू में और स्किन प्रॉब्लम में, फ्लैट फुट में, चेस्ट में, इसी के साथ ओवरवेट कैटेगरी में 5 केजी तक जो ओवरवेट हो रहा है वो लोग भैया चला दे रहे हैं और 5 केजी आपका अंडरवेट भी चल जाएगा, ठीक है। लेकिन इससे ज्यादा अगर हो तो फिर आपको वो लोग ओवरवेट कैटेगरी भी दे देंगे और अंडरवेट कैटेगरी भी दे देंगे। ये दोस्तों आपका है, ये सारे पॉइंट में ज्यादातर री मेडिकल अभी मिल रहा है, ठीक है। मैं आपको बता दूं क्योंकि अभी लड़कियों का भी स्टार्ट होना है मंडे से, बहुत सारे सेंटर में अभी ऑलमोस्ट तैयारी हो चुकी है, मंडे से लड़कियों का भी फिजिकल स्टार्ट हो रहा है बहुत सारे सेंटर में, और जो आपके बड़े स्टेट है उनका भी और थोड़ा सा दिन लग सकता है। अगर डॉक्यूमेंट की बात करें तो डॉक्यूमेंट में बहुत सारे बच्चों को जो बाहर निकाला जा रहा है वो दोस्तों किस चीज के लिए बाहर निकाला जा रहा है, तो कास्ट सर्टिफिकेट में जैसे कि आपने ईडब्ल्यूएस बनाया हुआ है, अब ईडब्ल्यूएस में भैया आपने जो आपका फॉर्मेट है वो गलत है तो ईडब्ल्यूएस वालों को टाइम दिया गया है, ठीक है। इसके बाद सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट बहुत लोग नहीं बनाए, सब स्टेट लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट बना के लेके जा रहे हैं, तो वो भी दोस्तों बहुत बच्चों को टाइम दिया गया कि सेंट्रल लेवल का बना के लेके आइए। क्रूशियल डेट का कोई भी चक्कर नहीं है, दो से तीन सेंटर को छोड़ दिया जाए तो वहां पे जो आपका क्रूशियल डेट को लेकर प्रॉब्लम हो रहा था अभी वो भी सॉर्ट आउट हो चुका है, वो लोग भी क्रूशियल डेट के बाद का डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है। जो सेंटर से खबर मिल रही है वही मैं आपको खबर बता रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों एफिडेविट एक्सेप्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो जी हाँ एफिडेविट एक्सेप्ट किया जा रहा है। मैक्सिमम सेंटर में एफिडेविट एक्सेप्ट हो जा रहा है, कोई भी दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ आधार कार्ड में एफिडेविट वो लोग नहीं ले रहे हैं। अगर आपके मैट्रिक और टेंथ वगैरह में कुछ प्रॉब्लम है छोटा मोटा तो एफिडेविट चल जा रहा है, बड़ा प्रॉब्लम होने से एफिडेविट भी एक्सेप्ट नहीं हो रहा है, ठीक है। लेकिन छोटे मोटे प्रॉब्लम से स्पेलिंग गलत हो गया नाम का, या पापा का नाम का स्पेलिंग गलत हो गया है, मम्मी का नाम गलत हो गया है, ठीक है, तो उस सब में दोस्तों एफिडेविट एक्सेप्ट हो जा रहा है। और आधार कार्ड की जगह जो बच्चे वोटर कार्ड लेके जा रहे हैं वो एक्सेप्ट हो जा रहा है, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों आप अगर ड्राइविंग लाइसेंस भी लेके जा रहे हो तो एक्सेप्ट हो जा रहा है, लेकिन पैन कार्ड वहां पे एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है। पैन कार्ड आपका डॉक्यूमेंट में नहीं लिया जा रहा है, ये चीज याद रखना। पैन कार्ड जो भी दिखा रहा है उसको भगा दिया जा रहा है, पैन कार्ड आपके कोई भी डॉक्यूमेंट में नहीं आता है। आप दोस्तों आधार कार्ड की जगह voter card, driving licence, passport ये सब लेके जा सकते हो। लेकिन जो बच्चे पैन कार्ड लेके जा रहे हो पैन कार्ड एक्सेप्ट नहीं हो रहा, भगा दे रहे हैं बच्चों को। मैं आगे से बता देता हूँ कि मैक्सिमम बच्चों को भी हटाया गया है ना, इसीलिए। और एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए, फोटो कम से कम पांच आप लेके जाना वहां पे। और बस दोस्तों यही आपका डॉक्यूमेंटेशन में है। डॉक्यूमेंटेशन में किसी को भी बाहर नहीं गया, सबसे पहली बात सबको टाइम दिया जा रहा है। कुछ भी आपका डॉक्यूमेंट प्रॉब्लम है पांच से लेकर तीन दिन का टाइम दिया जा रहा है, और कुछ सेंटर में दो दिन का भी टाइम दिया जा रहा है कि आप बनवा के लेके आओ, हम एक्सेप्ट करेंगे, यार चिंता क्यों कर रहे हो। तो डॉक्यूमेंटेशन में भी बहुत सारे बच्चों को नहीं निकाला जा रहा, मैक्सिमम बच्चों को डॉक्यूमेंट में भी पास कर दिया जा रहा है हाल फिलहाल में। हाँ, लेकिन जिन बच्चों को सस्पेक्टेड लिस्ट में डाला जा रहा है उन लोग को बहुत ज्यादा दिक्कत है कि सस्पेक्टेड लिस्ट वालों का ज्वाइनिंग एक साल तक डिले होगा, एक साल से लेकर दो साल तक डिले होने वाला है। मैं पहले बता दूं क्योंकि अगले साल भी ऐसे ही हुआ था, इस साल भी ऐसे ही होगा। सस्पेक्टेड लिस्ट वालों का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है, जिन लोगों को सस्पेक्टेड लिस्ट में डाला गया उन लोगों को दिक्कत होने वाला है। ये सारी जानकारी दोस्तों सबसे बड़ी चीज है। और आप यहाँ पे देख सकते हो जो लोग रिजल्ट के लिए तैयार कर रहे थे अभी इंतजार कर रहे हैं, तो रिजल्ट आपके बहुत जल्दी आ रहा है, इसमें कोई जरूरत नहीं है। और बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि री मेडिकल में सौरभ भैया कैसे पासिंग कर रहा है, कैसे फेल कर रहा है। तो मैं बता दूं दोस्तों री मेडिकल के लिए जो आपका पासिंग परसेंटेज है वो क्या है, इसकी भी जानकारी आपको दे देता हूँ। देखिए आपका दोस्तों जो आपका री मेडिकल हो रहा है, ठीक है, उसमें आपके कितने बंदे पास हो रहे हैं, कितने बंदे फेल हो रहे हैं। तो अभी दोस्तों री मेडिकल में मैक्सिमम लोगों को पास कर दिया रहा है, मेडिकल भी अभी इजी कर दिया गया, पहले के मुकाबले हार्ड नहीं हो रहा। अगर आपका आई सिक्स बाई नाइन भी है तो आपके री मेडिकल में भैया एक्सेप्ट हो जा रहा है। बहुत सारे बच्चों को आई इसमें पास भी कर दिया जा रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। सिक्स बाई नाइन होने से भी आपके दोस्तों आई में आपको पास कर दिया टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। और भैया जो री मेडिकल मिल रहा है बहुत सारे बच्चों को, उनमें से मैं बता दूं सत्तर से लेके भैया अभी अस्सी परसेंट बच्चों को पास कर दिया जा रहा है री मेडिकल में। बहुत कम बच्चों को फेल किया जा रहा है। ऐसे भी कुछ बच्चे जिनको पांच पॉइंट मिला है, कुछ बच्चों को तीन पॉइंट मिला है, कुछ बंदों को चार पॉइंट भी मिला है, ठीक है, री मेडिकल में।
पर भैया वो लोग फिट होके आए, उन लोगों को रिजेक्शन का सामना नहीं करना पड़ा है। इतने भी सारे हैं बंदे, ठीक है, तो परेशान नहीं होना है। और अभी दलाली काम भी बहुत जोर से चल रहा है। एक बच्चे से अभी एक लाख रुपए ठग लिया गया है, किस चीज के नाम पे कि आपको हम री मेडिकल में पास करा देंगे। और उस बच्चे उस बच्चे को बोला गया कि एक लाख आप हमें दो, हम आपको पास करा देंगे। और उस बच्चे ने एक लाख रुपया दे दिया और भैया वो फेल भी हो गया है। उसको जो पॉइंट मिला था वो स्क्विंट का मिला था और उसको अभी मेडिकल में फेल कर दिया गया। वो रो रहा था, आज मेरे को कॉल किया था, उसने कंज्यूमर कोर्ट में केस भी किया है। तो पैसा का भी कारोबार अभी बहुत जोरों से चल रहा है। बहुत सारे लोगों को पैसे के चक्कर में ले लिया जा रहा है कि आपको री मेडिकल पास करा देंगे, बट वो लोग फेल हो जाए। तो पैसे के चक्कर में ना फंसे, अभी भैया फोकस करें अपने ऊपर। और जिन लोगों का भी फिजिकल है सोमवार को, बेस्ट ऑफ लक सभी को। अब किन किन स्टेट का ऑलमोस्ट फिजिकल खत्म हो चुका है वो सारे स्टेट के बच्चे मुझे कमेंट कर देना। किन स्टेट का मेल कैंडिडेट का फिजिकल खत्म हो चुका है, फीमेल का फिजिकल खत्म हो चुका है, वो सारे स्टेट के बच्चे मुझे कमेंट कर देना। और कट ऑफ के ऊपर बहुत लोग बोल रहे सेपरेट वीडियो लाई, तो मैं प्रीवियस ईयर का कट ऑफ, इस ईयर का कट ऑफ को मैच करके किस ईयर में कट कितना कितना कट ऑफ बैठा था और इस ईयर में कितने बच्चे कैटेगरी वाइज पास हो रहे थे, तो उसके ऊपर बहुत जल्दी एक पर्सनल वीडियो लेके आने वाला हूँ। आप सभी का एक काम है कि आप सब अपना स्कोर, जितना भी आपका स्कोर आया हुआ है वो दोस्तों ज्यादा है, जैसे सुन लिया आपका मेडिकल से दस नंबर ज्यादा है, पांच नंबर ज्यादा है, वो मेरे कमेंट में आप कमेंट कर देना। और मैं दोस्तों एक कम्युनिटी पोस्ट भी डाल दूंगा, वहां पे भी आप लोग वोट कर देना कि इतना इतना ज्यादा है। इसी के अनुसार मैं पूरा एक सेपरेट कट ऑफ लेके आऊंगा अपने हिसाब से, हर स्टेट का अपना अलग अलग कट ऑफ रहेगा, उसमें मैं आपको ये चीज बताऊंगा कितना क्या रहने वाला है। तो उसके लिए परेशान नहीं होना है, थोड़ा सा धैर्य रखना है, आपको सारी जानकारी दूंगा। और री मेडिकल में भैया मैं बता दूं सत्तर से लेकर अस्सी परसेंट बच्चे पास हो रहे हैं, तो जिनको भी री मेडिकल मिला हुआ है घबराने की जरूरत नहीं है। और सबसे बड़ी चीज क्या है कि आपको पांच पॉइंट मिला है, चाहे छह पॉइंट मिला है, चाहे सात पॉइंट मिला है, कितना भी पॉइंट मिला हो, री मेडिकल में मैक्सिमम बच्चों को पास किया जाए, मैं आपको बता दूं। तो अभी आपको जाना है और री मेडिकल में पास होके आना है, कोई भी आपको फेल नहीं करने वाला। आपको बस अपने ऊपर भरोसा रखना है, क्योंकि भरोसा ही आपकी ताकत है, ये भरोसा ही आपको सिलेक्शन दिलाएगा और ये भरोसा ही आपके बदन में वर्दी चढ़ाएगा। अगर खुद के ऊपर भरोसा नहीं करोगे तो फिर आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। और मैं तो बस हमेशा एक ही चीज करना चाहता हूँ कि भरोसा रखो अपने ऊपर, भगवान भी तुम्हारी सहायता करने को तैयार है मेरे दोस्त। इसे तो तुम्हें आपकी और मेडिकल देने का अपॉर्चुनिटी मिला हुआ है फिजिकल के साथ, और भैया तुम ग्राउंड फिट होके आए हुए हो। अब आप सभी का नाइन्टी परसेंट चांस है कि नौकरी हो जाएगा। जिन बच्चों का भी नंबर अच्छा खासा है उन सारे बच्चों को मैं बोल रहा हूँ कि बेस्ट ऑफ लक, हार नहीं मानना। अपने इतनी गरीबी और इतनी लाचारी से भैया यहाँ तक पहुंचे हो तो आप सिलेक्शन तक भी पहुंचोगे और इस बार बदन में वर्दी भी चढ़ेगा, इसका विश्वास आपके भाई को है। क्या आपको अपने ऊपर विश्वास है? है तो भैया कमेंट में जय हिंद लिख देना और बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम। हार नहीं मानना, मैं हमेशा कहता हूं आप सब मेरे क्या हो, चैंपियंस हो। क्या हो, चैंपियंस। तो कितने चैंपियंस हैं हमारे, एक बार कमेंट्स में कमेंट कर देना। और क्या आपका स्कोर है, मतलब आपका मेरिट से कितना ज्यादा है, दस नंबर, पांच नंबर, तीन नंबर, वो सब मुझे कमेंट्स में कमेंट कर देना। आप सभी के लिए खतरनाक वाली वीडियो आएगी कट ऑफ की, और सारे स्टेट का मैं एक्यूरेट कट ऑफ बताऊंगा, सात नंबर, पांच नंबर, तीन नंबर, जो जो स्टेट का बढ़ेगा सारी जानकारी मिल जाएगी। भैया फटाफट जाके कमेंट कर देना। आप लोग सब मेरे चैंपियन हो और चैंपियन ही रहना मरते दम तक। जय हिंद, जय भारत, लव you मेरे सारे भाई को, बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम। जाते हैं बस इतने कहना चाहूंगा कि द्वंद कहां तक पाला जाए, युद्ध कहां तक टाला जाए, राणा का तू वंशज है, ठीक जहां तक भाला जाए। दोनों तरफ लिखा भारत सिक्का वंशज है। बोल भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।